Genius point के चैनल में। इस लाइव में हम प्रेजेंट simple के हंड्रेड सेंटेंसेस देखेंगे। पिछली वीडियो पर आपने जो चार लाख व्यूज़ दिए हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है जिस पे आपने चार लाख व्यूज़ दिए हैं। इसलिए इस बार मैं फिर से नए सेंटेंस लेके आया हूँ प्रेजेंट simple के। साथ साथ मैं आपको एक्सप्लेन भी करूँगा, इसलिए आज मैं लाइव लेके आया हूँ। तो आप कमेंट करके पहले बताइए, क्या मेरी आवाज़ आप तक क्लियर आ रही है? अगर आवाज़ क्लियर आ रही है आपको तो कमेंट करके बताइए। हम शुरू करते हैं present simple hundred sentences. Okay, तो हम शुरू करते हैं। अभी तक किसी कमेंट नहीं आया है जो मुझे ये बता दे कि क्या आवाज़ हमारी क्लियर आ रही है। अगर आप ये कंफर्म कर देंगे तो हम सीधे ही क्लास शुरू करते हैं। ओके, मैं क्लास शुरू करता हूँ। प्रेजेंट simple हंड्रेड सेंटेंसेस। तो मैं पहले आपको ये बता देना चाहता हूँ इसकी पहचान क्या है। अगर आप इंग्लिश की बात करते हैं तो हैबिट्स में, जनरल फैक्ट में और कोटेशन में हम प्रेजेंट simple यूज़ करते हैं। जैसे हैबिट है, मैं सुबह इतने बजे उठता हूँ, मैं उसके बाद ये करता हूँ, ये हैबिट है। जितने भी फैक्ट हैं, जैसे the sun rises in the east, तो ये फैक्ट हैं और जो भी कोटेशन हो ये सारे ज़्यादातर प्रेजेंट simple में ही लिखे जाते हैं। मैं पूरे सौ सेंटेंस आपको बताऊंगा। आपको ये बताने की ज़रूरत नहीं है, आप छोटे बच्चे थोड़ा हो कि मैं आपसे कहूँगा सब्सक्राइब करो चैनल। नहीं, अगर आपको लाइव चाहिए तो आप खुद सब्सक्राइब करेंगे। पहचान अगर हम हिंदी की बात करते हैं तो ता है, ती है, ते हैं और ता हूँ, ये हिंदी की पहचान है। ओके, अगर किसी भी सेंटेंस में आखिर में ता आता हो हिंदी में, जैसे वह खेलता है, मैं आम खाता हूँ, इस तरह के अगर सेंटेंस आते हैं तो आप समझ जाना कि ये प्रेजेंट simple की बात हो रही है। अब हम आगे बढ़ते हैं सेंटेंस की तरफ। उसके पहले मैं आपको स्ट्रक्चर बता देना चाहता हूँ अफर्मेटिव सेंटेंस का। सिंगुलर और प्लूरल सेंटेंस के बारे में पहले बात करते हैं। सिंगुलर में आपके ही, she, it या कोई सिंगल नेम आता है और प्लूरल में आप में आपका जो प्लूरल है, इसे बहुवचन भी कहते हैं, इसमें आपका वी, यू, दे ये सारे सब्जेक्ट आते हैं और कुछ फॉर्म ऐसे भी हैं जो आई के साथ यूज़ होते हैं। तो सब्जेक्ट के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और S E S I S हमें सिंगुलर में लगाना है। और प्लूरल की अगर बात करते हैं, जैसे वी है, यू है, दे है, और दो नाम हो जैसे अमन एंड अरमान, या फिर आप बात करें गर्ल्स बॉयज़, ये सारे प्लूरल फॉर्म हैं, इनमें आपका वर्ब के बाद S E S I S नहीं आता है। आगे बढ़ते हैं हम सीधे इसके नेगेटिव देखेंगे। तो नेगेटिव में डज नॉट लगेगा, फिर वर्ब आएगा और वर्ब में एस ई एस नहीं लगेगा और प्लूरल में यहाँ पे डू नॉट लगेगा। ऐसी इंटर इंटेरोगेटिव में भी आप देखेंगे डज और डू आगे लगाएंगे हम, फिर सब्जेक्ट। असल में क्या मैं पूरी एक वीडियो बना चुका हूँ प्रेजेंट simple के डिस्क्रिप्शन में, पूरा समझा चुका हूँ अच्छे से। डिस्क्रिप्शन में मैंने इसके बारे में लिंक भी दी है, तो आप पहले प्रेजेंट simple पूरा देख लीजिए और सीधा प्रैक्टिस के लिए यहाँ पे आइए, क्योंकि प्रैक्टिस के लिए बहुत ही अच्छा चैनल है आपके लिए। ये पहला चैनल है जो आपको प्रैक्टिस करवाता है, तो पूरे हंड्रेड सेंटेंस आपको मिलेंगे जो आपको प्रैक्टिस कराएंगे। तो सीधे ही हम बढ़ते हैं सेंटेंस की तरफ। पहला सेंटेंस आपके सामने ये रहा, I eat breakfast every day, मैं हर दिन नाश्ता करता हूँ। She reads a book in the evening, वह शाम को किताब पढ़ती है। अगर आपको इसका नेगेटिव करना है तो she does not read लिख देंगे, एस अलग कर देंगे, she does not read a book in the evening. Interrogative करना है तो डज को आगे लगाएंगे, डज she read, S हट जाएगा, a book in the evening. He works at a bank, वह एक बैंक में काम करता है। नेगेटिव अगर आपको करना है तो he does not work at a bank कर सकते हैं आप। They play, इसमें they play football on weekends, way weekends पर फुटबॉल खेलते हैं। अगर इसको नेगेटिव करना है तो दे में डू नॉट लगेगा, आपका यहाँ डज नॉट नहीं लगेगा, आपको यूज़ करना है डू नॉट. तो they do not play football on weekends, way weekends पर फुटबॉल खेलते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है we watch TV at night, हम रात को टीवी देखते हैं। We do not watch TV at night, हम रात को टीवी नहीं देखते हैं। Do we watch TV at night, क्या हम रात को टीवी देखते हैं। इंटरोगेटिव सेंटेंस हो गया। The sun rises in the east, सूरज पूरब में उगता है, सूर्य जो है वो पूर्व में उगता है। वर्ड्स, वर्ड्स यहाँ पर प्लूरल इसलिए सिंग्स नहीं हुआ है, ये सिंग हुआ है, एस नहीं लगा इसमें। तो birds sing in the morning, सुबह पक्षी गाते हैं। इसका नेगेटिव अगर आप करना चाहेंगे तो वर्ड्स डू नॉट आएगा, डू नॉट लगेगा। नेक्स्ट सेंटेंस यहाँ पे आता है she likes chocolate, उसे चॉकलेट पसंद है। इसके बाद अगर आप सेंटेंस अगला देखेंगे तो अगला सेंटेंस है she drives to work, वह काम पर गाड़ी से जाता है। नेक्स्ट सेंटेंस है they go to school by bus, by bus से स्कूल जाते हैं।
जस्ट मैं मैं ये चेक करना चाहता हूँ क्या आपको लाइव में मेरी वॉइस आ रही है। बस मैं वॉइस चेक करना चाहता हूँ।
बस मैं वॉइस चेक करना।
हाँ चलो आपको आवाज़ आ रही है। आप कमेंट करके बताते जाइए क्या आपको क्लियर आवाज़ आ रही है। मैं इसकी लिंक आपको शेयर कर देता हूँ व्हाट्सएप पर। जो बच्चे व्हाट्सएप पे मुझसे जुड़े हुए हैं मैं उनको लिंक शेयर कर देता हूँ जल्दी से। फिर बाद में मैं आपके सामने अगले सेंटेंस की तरफ बढ़ूँगा। ओके, जब तक आप रिवाइज करते रहिए क्योंकि हम लोग अगला सेंटेंस आपके सामने आ गया, they go to school by bus. आप कमेंट में हमें आंसर बताइए इसका नेगेटिव क्या होगा। देखते हैं कि आप सही आंसर इसका बन रहा है कि नहीं बन रहा है, कि नेगेटिव इसका क्या होगा, ये हम देखते हैं। और ओके, तो अब हम सीधे ही अगले सेंटेंस की तरफ बढ़ रहे हैं। अगला सेंटेंस है I drink coffee in the morning, मैं सुबह कॉफ़ी पीता हूँ। अगला सेंटेंस है she writes letters to her friends, वह अपने दोस्तों को पत्र लिखती है। He swims in the pool, वह पूल में तैरता है। We live in a small town, हम एक छोटे शहर में रहते हैं। हम एक छोटे शहर में रहते हैं। और अगले सेंटेंस की तरफ अभी हम बढ़ रहे हैं। ओके, तो अगला सेंटेंस आपके सामने है they visit their grandparents on Sundays, वे रविवार को अपने दादा दादी से मिलने जाते हैं। She teaches English, वह अंग्रेजी पढ़ाती हैं। He plays the guitar, वो गिटार बजाता है। We study in the library, हम लाइब्रेरी में पढ़ते हैं। They cook dinner together, वे एक साथ रात का खाना पकाते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है, ज़ैनब अख्तर का यहाँ कमेंट आ चुका है। ज़ैनब, क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है? कमेंट करके बताइए, क्लियर आवाज़ आ रही है क्या आपको? I take a shower every day, मैं रोज़ स्नान करता हूँ। नेगेटिव क्या होगा? I do not take a shower every day. She listen to music, वह संगीत सुनती है। He reads the newspaper, वह अखबार पढ़ता है। प्रैक्टिस के लिए बहुत ही अच्छा ये plateform है। कल से मैं इसी टाइम आपको शाम को पाँच बजे मिलूँगा, अगले सेंटेंस भी दूँगा आपके लिए। प्रैक्टिस के लिए बेस्ट है ये। मुश्किल से पंद्रह मिनट की क्लास होगी, ज़्यादा टाइम आपका नहीं लूँगा मैं, इसमें पूरा कवर करूँगा। बताने की ज़रूरत है नहीं आपको, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for comment. Yes sir, आवाज़ आ रही है Zainab. They plant flowers in the garden, वे बगीचे में फूल लगाते हैं। She wears a dress to work, वह काम करने के लिए एक पोशाक पहनती है।
ही सिंग्स वह गाता है। अगर मैं आपसे कहूँ इसका नेगेटिव कीजिए तो नेगेटिव क्या होगा, कोई बताएगा? क्या कोई इसका नेगेटिव करके बताएगा? ही सिंग्स वह गाता है। मैं कमेंट में वेट कर रहा हूँ कि इसका नेगेटिव क्या होगा, ही सिंग्स का नेगेटिव क्या होगा, ज़रा कमेंट करके आप सभी बताइए जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं। जब तक मैं अगले सेंटेंस तरफ बढ़ रहा हूँ, आपके कमेंट का मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। अगला सेंटेंस है I go to bed early, मैं सोने जल्दी जाता हूँ। दे प्ले वीडियो गेम्स, वे वीडियो गेम खेलते हैं। She drives a red car, वह लाल रंग की कार चलाती है। He calls his mother every night, वह हर रात अपनी माँ को फ़ोन करता है। We travel during the holidays, हम छुट्टियों के दौरान यात्रा करते हैं। They eat lunch at noon, वे दोपहर का खाना दोपहर में खाते हैं। I walk to school, मैं स्कूल जाता हूँ। यहाँ पे गया लिख गया, लेकिन यहाँ सेंटेंस प्रेजेंट simple में है तो यहाँ पे जाता हूँ होगा। अगला सेंटेंस है she drinks T, वह चाय पीती है। ही ड्रॉज पिक्चर्स, वह चित्र बनाता है। We go hiking on weekends, हम वीकेंड पर लंबी पैदल यात्रा पर जाते हैं। They play basketball after school, way school के बाद बास्केटबॉल खेलते हैं। She studies French, वह फ्रेंच पढ़ती है। तो यहाँ पे नेगेटिव कैसे बनेगा? She does not study, यहाँ पे आई ई एस को अलग करना होगा आपको। She does not study French, ठीक है। ही विजिट्स his friends, वह अपने दोस्तों से मिलने जाता है। आई बेक कुकीज़, मैं कुकीज़ बेक करता हूँ या बनाता हूँ या पकाता हूँ। She cleans the house, वो घर की सफाई करती है। ही वॉशेज द कार, वह कार धोता है। टोटल हंड्रेड सेंटेंस हैं। We read books, हम किताबें पढ़ते हैं। दे प्ले चेस, वे शतरंज खेलते हैं। She goes shopping, वह खरीदारी के लिए जाती है। सॉरी, she goes shopping, वह खरीदारी के लिए जाती है। ही राइट्स स्टोरीज, वह कहानियाँ लिखता है। आई राइड माई बाइक, मैं अपनी बाइक चलाता हूँ। She takes photos, वह तस्वीरें लेती है। ही लिसन्स टू पॉडकास्ट, वह पॉडकास्ट सुनता है। मैंने क्या है शी बोला क्या, यहाँ पे ही लिखा है। ही लिसन्स टू पॉडकास्ट, वह पॉडकास्ट सुनता है। We eat dinner at seven P M, हम शाम सात बजे खाना खाते हैं। She dances, वह नृत्य करती है। दे गो टू मार्केट, इसमें आप लिख सकते हैं दे गो टू मार्केट। क्या आप इसका नेगेटिव कर पाएंगे? दे गो टू मार्केट जो है यहाँ इसका आप, अ, अ, नेगेटिव कर पाएंगे? इसमें अब आप बताइए डू लगेगा या डज लगेगा? डू लगेगा या डज लगेगा, क्योंकि दे, दे यहाँ पर क्या है, यहाँ पर डू और डज क्या है? दे गो टू, हाँ तो दे के साथ लगता है डू, हम दे के साथ यूज़ करते हैं डू का, तो they do not go to market. अगर आपको इंटेरोगेटिव बनाना है तो इसमें आप बनाएंगे do they go to market. Okay, अब हम अगले सेंटेंस की तरफ बढ़ रहे हैं। अगला सेंटेंस आपके सामने ये है, ही स्टडीज़ मैथ, वह गणित पढ़ता है। नेगेटिव क्या होगा? He does not study math. Next sentence की तरफ बढ़ते हैं हम। I play piano, मुझे पियानो बजाना आता है, या फिर मैं पियानो बजाता हूँ, इसका सेंटेंस होगा मैं पियानो बजाता हूँ। She swims in the lake, वह झील में तैरती है। He goes jogging, वह जॉगिंग करने, ही गोज जॉगिंग, वह जॉगिंग करने जाता है। We watch movies, हम मूवीज़ देखते हैं। They travel by train, way train से यात्रा करते हैं। She bakes cakes, वह केक बनाती है। ही फिक्सेस कार्स, उसने कार ठीक, वह कार ठीक करता है, यहाँ उसने ना आएगा, नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा वह कार ठीक करता है। कुछ टाइपिंग मिस्टेक हो जाती है तो आप सेंटेंस को ज़रा गौर से सुने। I visit the museum, मैं म्यूजियम का दौरा करता हूँ। She draws pictures, वह चित्र बनाती है, शायद ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है। He makes coffee, वह कॉफ़ी बनाता है। अगले सेंटेंस की तरफ चलते हैं हम। We go to the beach, हम समुद्र तट पर जाते हैं। They play basketball, baseball, sorry, they play baseball, way baseball खेलते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है she writes emails, वह ईमेल लिखती है। ही रीड्स नॉवेल्स, वह उपन्यास पढ़ता है। ही रीड्स नॉवेल्स, वह उपन्यास पढ़ता है। I play soccer, soccer को फुटबॉल भी कहते हैं, मैं फुटबॉल खेलता हूँ। Stars shine in the sky, आसमान में सितारे चमकते हैं। He takes the train, वह ट्रेन पकड़ता है। नेगेटिव होगा इसका, he does not take the train. We visit friends, हम दोस्तों से मिलने जाते हैं। They play the violin, way violin बजाते हैं। She studies history, वह इतिहास पढ़ती है। He watches sports, वह खेल देखता है। I play chess, मैं शतरंज खेलता हूँ। पूरे सौ सेंटेंस कराऊंगा मैं आपको। She goes to yoga class, वह योगा क्लास जाती है। He plays the drums, वह ड्रम बजाता है। We cook together, हम एक साथ खाना बनाते हैं। They learn Spanish, way Spanish सीखते हैं। मेरी माँ मुझसे बहुत प्यार करती है। My mother loves me very much. I fly kite on my roof daily, मैं रोज़ाना अपनी छत पर पतंग उड़ाता हूँ। I read magazines, मैं पत्रिकाएँ पढ़ता हूँ। She knits scarves, वह स्कार्फ बुनती है।
He builds models, वह मॉडल बनाता है। We paint walls, हम दीवार रंगते हैं। They ride horses, वे घोड़ों की सवारी करते हैं। She practices piano, वह पियानो का अभ्यास करती है। इस चैनल पे आपको प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा कराई जाएगी। He collects stamps, वह टिकटों का या स्टाम्प्स का संग्रह करता है। I go to the gym, मैं जिम जाता हूँ। She learns to dance, वह नृत्य करना सीखती है। He practices कराटे या कराटे, वह कराटे का अभ्यास करता है। We study together, हम साथ पढ़ते हैं। They walk in the park, way park में टहलते हैं। She plays tennis, वो टेनिस खेलती है या वह टेनिस खेलती है। लास्ट सेंटेंस की तरफ हम बढ़ रहे हैं अब। He goes to market, वह बाजार जाता है। I read poetry, मैं कविता पढ़ता हूँ। She goes to the library, वह लाइब्रेरी जाती है। ही कुक्स ब्रेकफास्ट, वह नाश्ता बनाता है। We have picnics, हम पिकनिक मनाते हैं। They sing songs, वे गीत गाते हैं। तो यहाँ पे हमारे पूरे सेंटेंस हो जाते हैं, लेकिन हम अभी इतनी जल्दी क्लास को फिनिश नहीं करेंगे, सिर्फ पंद्रह मिनट की क्लास हुई है। हम उसका थोड़े से नेगेटिव सेंटेंस भी कर लेते हैं। आ, कौन ये वॉच करने आया है, कमेंट करें ज़रा। दो वॉच कर रहे हैं, नाम बताएं अपना। अब इसका नेगेटिव भी करते हैं हम लोग। दे सिंग सॉन्ग्स का क्या होगा, they do not sing songs. We have picnics, तो we don't have picnics. He cooks breakfast या ब्रेकफास्ट, तो he does not cook breakfast. She goes to the library, she does not go to the library. I read poetry, I do not read poetry. Negative sentence कर रहे हैं हम इसके। He goes to the market, he does not go to the market. She plays tennis, she does not play tennis. They walk in the park, they do not walk in the park. We study together, we do not study together. He practices karate, but he does not practice karate. She learns to dance, she does not learn to dance. I go to the gym, I do not go to the gym. He collects stamp, he does not collect stamp. She practices piano, she does not practice piano. They ride horses, they do not ride horses. We paint walls, we do not paint walls. Uh, he builds models, he does not build models. She knits scarves, she does not knit scarves. I read magazines, I do not read magazines. I fly kite on my roof daily, I do not fly kite on my roof daily. My mother's, uh, my mother loves me very much, my mother does not love me. ये सेंटेंस ही गलत है, ऐसा हो ही नहीं सकता, इस सेंटेंस को हम गलत कहते हैं। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ बढ़ते हैं। Abhay, thank you Abhay. They learn Spanish, We cook together, तो नेगेटिव सेंटेंस का होगा क्या? We do not cook together. हम डेली पाँच बजे क्लास लगाएँगे, तो आप सभी अगर डेली पाँच बजे आते हैं तो हम डेली पाँच बजे रोज़ सेंटेंस की प्रैक्टिस करेंगे। इसमें क्या है, आप क्वेश्चन पूछ सकते हो, मैं आपको सेंटेंस दूँगा। जैसे ये सामने सेंटेंस लिखा है we cook together, इसका नेगेटिव करके बताइए आप लोग, इसका नेगेटिव क्या होगा, ताकि आप प्रैक्टिस करें तो आपकी प्रैक्टिस हो जाए। आपको एक पहला चैनल ऐसा मिलेगा जो जिसमें आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्रैक्टिस करेंगे अगर आप तो इससे आपको फ़ायदा होगा। इंग्लिश में कोई प्रॉब्लम जाती है सेंटेंस में तो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। He plays the drums, but drum बजाता है, इसका नेगेटिव क्या होगा? इसका नेगेटिव बताइए आप। मैं वेट कर रहा हूँ, अगर आप टाइप कर पाएँ नेगेटिव क्या होगा इसका। He does not play the drums, ये होगा। ओके, बाकी मैंने आपको पूरे सेंटेंस बता दिए हैं, तो आज के लिए इतना काफ़ी है। पूरे हंड्रेड सेंटेंस मैंने आपको बताए हैं, आप स्टार्टिंग से देखें। और मैंने इस डिस्क्रिप्शन में भी बहुत सारे सेंटेंस की लिंक दी है, उनको ज़रूर देखें आप। कल फिर हम लोग पाँच बजे शाम को मिलते हैं। Okay, thanks for watching.